गाइस पेट्रोल और पर्फ्यूम को जब भी आपने अपने सरीर के किसी भी आउन पर लगाया होगा तो आपको उसमें से थोड़ी थोड़ी थंड़क सी महसूस हुई होगी तो क्या आपने सोचा है कि ऐसा होता क्यूँ है जबकि पेट्रोल के अंदर ना ही हमने बर्फ के टुकड़े को डाला था ना ही पेट्रोल को फ्रीज के अंदर रखा था फिर भी पेट्रोल हमें थंड़क ही महसूस करवाता है इतना ही नहीं चाहिए हम पेट्रोल को गर्मी के उड़ना सुरू हो जाते हैं लेकिन फर्क इतना ही होता है कि कुछ जो लिक्विड होते हैं वो बहुत ही कम तापमान पर ही बॉइल होना सुरू हो जाते हैं और कुछ लिक्विड को बहुत ही ज्यादा तापमान लगता है बॉइल होने के लिए जैसा कि पानी को 95 से 100 डिगरी Celsius ही लगते हैं boil होने के लिए तो इसलिए जब petrol को हमारे सरीर पर गिराया जाता है तो petrol हमारे सरीर के तापमान को absorb कर लेता है और भाब बनकर उड़ना सुरू हो जाता है और इसलिए उस particular जगह पर जहां पर petrol गिरा होता है वहाँ पर हमें हंडक महसूस होती है तो गाइस इससे पहले तक आपको यह जानकारी पता थी तो कमेंट बॉक्स में बताईएगा मिलता है एक नेक्स वीडियो में